नमस्कार दोस्तों एक बार फिर्ष से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल इंडियन टेक्निकल इंस्टिटूट पर तो दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर आपको आईटी फर्स्ट इयर के अंदर इंजिनिरिंग ड्रोइंग के अंदर जो है लगब बच्चों की बेक आती है तो बेक ना आए उस लियास से ये वीडियो लेके आए हूँ बहुत ही इपोटेंट वीडियो है तो कम्पलीट दे से बनते हैं तो उन सभी के बारे में इस एक वीडियो के अंदर आपको जो है कम्पलीट डिटेल मिलेगी तो वीडियो को कम्पलीट देखिएगा दूसरा चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिए जिससे आगे आनने वाली जो व अधर दोस्तों आपके लिए सबसे पहला जो सेप्टर रहता है लिसे Major का परीचे अंदर आप कंदर आप मہित्वन से रिलेटिड कोशन जो है पेपर के अंदर नहीं है कि इंजिनिरिंग बारे में बताए जाता है बस अब भाद सीट उसके वाद में विच्छार अभिवक्ति के माद्यम से इसके हो अन्य तकनिकी ड्रुइंग के साथ सम्मंद अरेक्षन के दोरानाती मैतुपुन साथ दनिया इन से रिलेटेड पेपर में कोशिन नहीं आता hopefully दोब दोस्तों लेकिन पेपर में जो कोशिन आता है वो दोड़ेंग इंजिनिरिंग ड्रुइंग उपकरन तो आप से जो है ये बोल सकता है कि आप ड्रोइंग बोर्ड और टी स्क्वार का डाइगराम बनाएए आपको बोल सकता है कि आप सेट स्क्वार का डाइगराम बनाएए शो जो है आप प्रोटेक्टर या डी का डाइगराम बनाएए आपको जो है जितने भी इंजिनिरिंग के अंदर उपकरन यूज होने वाले हैं उन सभी के बारे में बुला जा सकता है दूसरा इंजिनिरिंग डोगिंग अंदर कौन-कौन सी सावधानिया सामगरी यूज होती है तो सामगरी के अंदर जितनी भी सामगरी यूज होगी उससे रिलेटेड जो है पेपर में कोशन आ स लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि लाइन्स जो है कितने परकार की होती है दोस्तों यानि कि आप से क्योल और क्योल ये पुछा जाएगा कि जो आप सेंटर लाइन बनाइए लोंग ब्रेक लाइन बनाइए ये सीधा आपको नाम दिया जाएगा और आपको नाम देने क का अरेकन तो इसमें देखे कॉन है वरत है त्री बुज़ है शक्कवकाट है चत्र बुझ है मुटहस चित्रण है बहु बुझ है तो अब इसके अंदर देखिए आपके लिए बहु बुझ जो है यानिकी अब जैसे बोलते है पंच बुझ है छे बुझाओं के साथ में कू Münko के अंदर जो asth etrics और परबोला और वगर है वो आ जाते दोस्तों आपसे यह नहीं बोला जाएगा कि आप घूरमजै इसया नबब डिग्याइए त हूरम बनाने के लिए भी नहीं बोलेगा कौश्च बनाने के लिए के लिए भी नहीं eggenh fix बनाने के लिए लेकिन उजार related chapter में से आएगा यानि कि उजार से बोलेगा कि आपको ये दो उजारों के जो डाइगराम है free and sketching के दूरू बनाईए तो यहां पर इसका कोशन नहीं है उजार के अंदर आएगा जब आगे आएगा तो मैं आपको बता दूँगा अब अक्षरांकन और अक्षरांकन अक्षरांकन वैंकाकन के तरीके theoretically माद्यम से आपके कितने परकार के होते हैं वो आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपको पेपर के अंदर बोल सकता है कि Gothic लेटर बनाईए Roman लेटर बनाईए Italic लेटर बनाईए तो आपको कितने परकार के होते हैं वह बतने पढ़ tidak हैं तो इसके लिए आपको जो है चाँकन के कितने तरीके हैं कितने परकार है वह पता ओना जाये क्योंकि पेपर में एक line देगा वो particular और बोलेगा कि इस line को आप Gothic लेटरिस के अंदर लिखिए या फिर वो बोलेगा कि आपको ये जो लाइन है इसको single stock letter के अंदर इतनी उंचाई के अंदर आपको जो है Roman, Gothic या Italic के अंदर लिखना है तो आपको पता होना चाहिए कि Roman किसा लिखा जाता है, Gothic किसा लिखा जाता है और Italic किसा लिखा जाता है अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपको वीडियो परवाइड करूँ इन सभी की तो आप नीचे कमेंट सेक्षन के अंदर कमेंट जरूर कीजिए जिससे मुझे पता लगेगा कि आपको इसकी जरूरत होगी तो मैं जरूर आपके लिए कोशिश करूँगा जिससे ही मुझे समय मिलेगा मैं आपके लिए वीडियो लेकर आउगा दूसरा अब देखिए वीमांकन वीमांकन यानि की डाइमेंस निंग वीमांकन के परकार ये एक इपोर्टेंट जो है बहुत ही कोशन है इसमें क्या होता है कि पेपर के अंदर ये जो है वीमांकन के परकार कितने परकार की है ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि पेपर में एक पर्टिकुलर डाइगराम देगा वो और उस डाइगराम को बोलेगा फिर से बनाएए और फिर से बनाके उसकी जो माप है कौन सा परकार है तो परकार का नाम दे देगा और बोलेगा इस परकार के according diagram की map दिखाईए ऐसा question देगा तो आपको dimensioning या विमांकन के अंदर विमांकन के जो परकार कितने होते हैं वो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए नियम कौनकोन से है यह आपके tootically के मदयमस आती है इसकी परदासन के से करना है यह सारी के सारी चीजे विमांकन के परकार जैसे जैसे आप उप्योग करें मैं आपके त्यार होते आपका हो सकता है कि isometric जो है वो आपसे पूछ लिया जाए कोई जरूरी नहीं है कि आपको third angle ही पूछा जाए तो हो सकता है isometric हो सकता है first angle हो सकता है third angle हो सकता है oblique view तो projection important है इसके अंदर यह इसके जो परकार है वो सारे के सारे include ही है सारे के सारे important रहेंगे दोस्तों अब इसके बाद में बात करते हैं रूडिगत एउ परतिकारत्मक परदस्तन यानि कि आपके जितने भी जो है चिन है यानि कि symbols आते हैं उन symbols के बारे में जो है यहां पर कोशन है तो symbol जो है वो बहुत important है क्योंकि paper में एक कोशन जो है या तो symbol से regarding रहता है या फिर आपका जो एक कोशन है वो आपका जैसे मैंने या बोला रहता है ना free and sketching के तरू यानि कि free and sketching के तरू आपको बोला जाएगा जो परकार है उसके regarding आपका एक कोशन जो है वो पेपर के अंदर पूछा जाता है दोस अब देखिए ठोस आकर्तियों का आरेखन इसके अंदर आपका जो है सारे के सारे ठोस कौन आ जाते है जैसे प्रिजम आ जाता है पिरामिड आ जाता है ठीक ना इसके अलावा आपके जो वह चुछा जाता है इन सबीक के बारे में जो है पेपर के अंदर कोशन पुछा जा सकता है कि आप एक पिरामिड बनाएए शंकू बना इए कूश्व पूच्छा जा सकता है दोस्तोथ और नहीं बुड़ा तरह मुक्तहस्ट चितरन ऑज्चां और इसके अंदर बोल सकता है, दो कटिंग उजार बनाईए, दो मापक उजार बनाईए, दो मारकिंग उजार बनाईए, दो असेम्लिंग और डिसेम्लिंग उजार बनाईए, ठीकरा दो पकड़ने वाले उजार बनाईए, दो वेल्डिंग उजार बनाईए, मेकेनिकल डिजल के उजार कि यह दो जार बनाई है दोस्तों अब इसके बाद में देखिए यहां पर आपको बोला गया थार्ड एंगल प्रोजेक्शन यहां पर अलग दिया हुआ था और यहां पर आपका एक अलग से चैप्टर ही आ गया इस चैप्टर के अंदर आपका सबसे इपोर्टन सीज है यह दो बार क्यों आया है यह दो बार इसलिए आया है क्योंकि पेपर के अंदर इससे रिलेटेड कोशन आपका हमेश्या रहता ही रहता है कोशन तो यह चैप्टर आपका अगर पेपर की मैं अगर बात करूं तो पेपर अगर आपका 50 नंबर का आता है तो 50 नंबर में से आपक जो है 20 नमबर केवल और केवल एक अकेला ये कोशन लेके जाता है दोस्तों 20 से 25 कोशन नमबर जो होते हैं वो एक अकेले इस कोशन के होते हैं अब देखिए इसके बाद में जो भी आपके बांधने वाले जो चीजे होती है यानि की रिबेट वगेरा है नट बोल्ट आपके आते हैं उनके आपके थर्ड एंगल और एक यानि की आपको तीन जो है आपको दिखाने है एंगल से तो उसमें आपकी रिबेट है बोल्ट है नट है स्क्रू है वाशर है यह सारे के सारे एपोर्ट है देखो यहां पर अगर कोशन जो ना अगर आपका उजार से रिडेट नहीं रहा अगर उजार से related question आपका यहां पर नहीं रहा तो उस condition में आपका question इन में से आएगा यानि कि आपका जो question है उसमें बो बुलेगा net बनाईए rebate बनाईए ये net बनाईए ये stud बनाईए आपका इसा question paper में आ सकता है अब इसके बाद में समान्य ब्लोकों के आरेक विवरन यानि कि आपके जितने भी जोड होते हैं ठीक है ना तो उनके जोड है यानि कि दो चीजों को जोडने के बारे में जो है जितने भी question answer है वो इसके अंदर पूछे जाते हैं लेकिन ये इतना important आज तक अरिबेट से बनाओगे नेट बोल्ट से बनाओगे तो इनके बारे में question जो है वो पूछा गया है और आगे भी पूछा जा सकता है तो ये जो थे ये आपके तेरा chapter है first year की drawing के अंदर तो तेरा chapter अगर आप first year की drawing के लिए आज से अगर त्यार कर लेते हैं दोस्तो तो आपके paper के अंदर जितने भी question आएंगे वो आपको सारे के सारे जो कोशन आटाइमट है अराम से कर पाऊगे तो इतने यहां पर आपको लिखे हुए दिख रहे हैं मार्क किये दिख रहे हैं तो अगर आप पुराने paper उठाएं के अंदर comment जरूर किजिएगा जिससे क्या होगा कि जो आगे आने वाले बच्चे हैं वो comment देखेंगे तो उनको भी पता लगेगा कि वीडियो इपोर्टेंट है और उनके अंदर से कोशन जो है वो आए हुए दोस्तों तो उमीद करता हूं कि वीडियो आपके लिए काफी और वीडियो चाहिए इससे रिलेटर तो comment section के अंदर comment कर दीजिए जिससे मुझे आपको पता लगेगा कि आपको कौन सी वीडियो जल्दी देनी है तो उसके according में आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रवाइड कर पाऊंगा तो मिलेंगे next वीडियो में तब तक के जय हिन जय वर्द दोस्तों